This video is brought to you by One Football. No one gets you closer to Serie A than One Football. One Football ने एक बहुत ही बेहतरीन तरीका बनाया जहां पे you get a chance to get your own digital video moments. हमने बहुत ही ज्यादा बेहतरीन एक्शन देखा अभी तक सीरिया में, चाहे नापोली का शानदार स्टार्ट हो सीरिया में या फिर रफाएल लियाओ की कुछ धमाकेदार परफॉर्मेंसेस। और इनके अलावा भी पास्ट या फ्यूचर में जो भी मोमेंट्स होंगे आपके पास चांस है उनको कैप्चर करने का, उनको ओन और ट्रेड करने का। ये सब आप कर सकते हैं वन फुटबॉल की सीरिया मार्केट प्लेस एरा पे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो please head down to the link given in the description below and get a chance to own your digital video moments. Hello guys, welcome back. तो हम इस सीरीज में कवर कर चुके हैं अर्जेंटीना, पोर्चुगल, इंग्लैंड और अब बारी है ब्राजील की, which according to me and Sadiq भाई are the favourites. मतलब अगर आप पूछेंगे तो मैं भी बोलूंगा favourites for the World Cup is Brazil इस बार। और ब्राजील के तो काफी, मतलब मैं कहूंगा बहुत होल हार्टेड सपोर्टर हैं सादिक भाई का। मतलब सादिक भाई आप देखिएगा काफी, मतलब आज एक मुस्कान रहेगी पूरे चेहरे पे जब हम बात करेंगे। <laughs> तो ब्राजील की भाई हम थोड़ी सी हिस्ट्री देख लेते हैं एक बार। तो Brazil obviously have won the World Cup most number of times, 5 bar champions हैं। तो मैंने एक World Cup देखा है ब्राजील को जीतते हुए 2002। वो ऐसा जीते थे कि कोई टीम उनके आसपास भी नहीं थी उस टाइम। और हमेशा से ब्राजील का यही होता है कि when they start to win stuff they absolutely steam roll their opposition, फर्क नहीं पड़ता कि भाई सामने कौन है। तो एक बार हम अगेन जो ये फ्रेंडलीज हो रहे हैं उसमें क्या स्क्वाड ब्राजील ने पिक किया है, एक बार उस पर हम नजर डाल लेते हैं और उस पर फिर हम देखेंगे कि कौन प्लेयर्स हैं जो इसमें आ सकते हैं।
अगले क्विज का एक सवाल भी मैं लेके जाता हूँ।
हाँ,
Only Brazil has been the team that has been ranked number 1 the most times since FIFA rankings came out, 8 times.
अरे वाह <laughs> क्या बात है। क्विज में क्वेश्चन आएगा, ध्यान रखिएगा भाई, फिर मत बोलना बताया नहीं, आउट ऑफ सिलेबस नहीं है, बता दिया है आपको। चलिए <laughs> ओके, तो गोलकीपर है आपके Alisson, Weverton, Ederson, Danilo, Thiago Silva, Marquinhos, Alex Telles, Roger Ibanez, Eder Militao, Renan Lodi, Bremer, Casemiro, Lucas Paqueta, Fred, Everton Ribeiro, Fabinho, Bruno Guimaraes, Richarlison, Neymar, Antony, Raphinha, Vinicius, Matheus Cunha, Roberto Firmino, Pedro Rodrigo. भाई साहब, और ये तो ये टीम है जिसमें गेब्रियल हेसुस, गेब्रियल मार्टिनेली और गेब्रियल मगालेस, जो आर्सेनल के तीनों गेब्रियल्स हैं, उनको मौका नहीं मिला है। फिलिप कुटिन्हो भी एक प्लेयर है जो कि कंटेंशन में रहते हैं। फिर उसके बाद हम बात करें तो डगलस लुइस एस्टन विला के, उनको मौका नहीं मिला है। तो ब्राजील is loaded. और अगर हम बात करें,
फ्रैंकफर्ट का डिफेंडर नहीं है टूटा, फ्रैंकफर्ट का डिफेंडर टूटा नहीं है, और एक लेफ्ट बैक और ब्राजील खिलाती है जो कि इंजर्ड हो गया है, गिलेर्मो अराना।
हाँ हाँ,
वो I think
बेहतरीन बेहतरीन जो डेप्थ है ब्राजील की, खतरनाक। और ये सादिक भाई अभी जो 3-0 जीते हैं घाना से, उसकी लाइनअप है ये।
कल का मैच था।
तो Alisson, Eder Militao is right back, Thiago Silva Marquinhos, Alex Telles की backline, Lucas Paqueta, Casemiro, Neymar, Vinicius, Richarlison, Raphinha. I mean, how do you stop this forward line? You cannot stop this forward line. This is an illegal forward line. This should not be allowed on the football pitch.
The luxury of having 5 substitutes. आप जब Raphinha को सब करते हैं विद रोड्रिगो और Vinicius की जगह Antony और रिचार्लिसन की जगह आता है आपका मथियास कुनिया, और अगर आप और चाहें तो ब्रूनो गुमारेश को ला सकते हैं इस टीम में, आप फबिनियो को ऑन the off the bench ला सकते हैं। अभी तो फ्रेड जो ब्राजीलियन पासपोर्ट वाला फ्रेड है उसकी हमने बात नहीं की है, he is a pretty decent player when he plays for Brazil. And goalkeeping में भी हाँ, and also Bobby Firmino. Bobby Firmino has been pretty brilliant this season so far. और अगर आप गेब्रियल हेजूस और मार्टिनेली भी ऐड कर दें, जो एक इशू लोग कह रहे हैं थोड़ा सा जो ब्राजील के साथ रहता है, क्योंकि if you start counting the positives तो वो तो बहुत ही ज्यादा है।
Full backs का।
मतलब सेंटर बैक भी कोई इशू नहीं है, रॉजर इबानियज और ब्रेमर जैसे सेंटर बैक आपके बेंच पे बैठे हुए। The one issue that Brazil has is usually full backs. लेकिन I think जो कल एडर मिलिटाओ ने गेम खेला as a right back, that was brilliant. मतलब टैक्टिकली डिफेंसिवली आप एक विंग पे डिफेंसिव खिला रहे हैं, दूसरे विंग पे आपने एलेक्स टेलेस को फ्रीडम दिया हुआ है, and then you have a midfielder like Casemiro, क्योंकि बेसिकली 4-3-3 में लिखा हुआ था ये, but what they play on surface is a 4-2-3-1, इसमें कैसेमिरो और पक्वेता का डबल पिवट खेला था, and Paqueta was very good as a double pivot because in that role he was not going advance. लेकिन अगर आप पक्वेता की जगह आप सोचे ब्रूनो गुमारेश डाल दें तो वो परफेक्ट डबल पिवट बन जाता है with Casemiro and Bruno Guimaraes, and Neymar has the free role, वो नंबर 10 का फ्री रोल प्ले करता है Neymar, with Vinicius on one side and Raphinha on the other side of him, and Richarlison usually up front इसलिए वो खिलाता है टीटे, क्योंकि रिचार्लिसन का जो ऑफ the ball work जितना वो करता है, जितना वो डर्टी वर्क करता है अपने बाकी इन तीन प्लेयर्स के लिए, उतना कोई नहीं करते, और वो अपने आप को हमेशा अवेलेबल करता है in the right spaces because they create a lot of chances. You need that one person in the right space. और वही कल वो पिछले गेम में पता चला कि Richarlison ended up scoring 2 goals. This Neymar जो सेंट्रली ऑपरेट कर रहा है, that Neymar linking up with on in the left half space and on the left side of the pitch with Vinicius. कल वो देख के बाबा, मतलब Ghana is a decent team, we all know Ghana is a defensively
Ghana अच्छी टीम है, हाँ।
तंग करते हैं, and I was surprised, although I am a very very pro Brazil person, but even they surprise me जितनी इजीली वो एक एक पास से उनको ओपन अप कर रहे हैं। And when they were not opening up with the pass, the ball carrying तो फिर ब्राजीलियंस की है ही माशाल्लाह। And the way Vinicius was attracting attention towards him, you had no option but to leave Raphinha open on the other flank.
और लूकस पक्वेता पीछे, क्योंकि आपकी मिडफील्ड Neymar को कंटेन करती थी, Vinicius को करती थी, रिचार्लिसन को करती थी, कासेमिरो रन बना रहा है, पीछे पक्वेता और रफीनिया खुले छूट रहे हैं,
हाँ। और मतलब और बेंच से आप देखो रॉड्रिगो आ रहा है, कूनिया आ रहा है, रॉबर्टो फर्मिनो है आपके पास,
Antony है।
Antony है और मार्टिनेली और हेसूस और मगालिस बैकलाइन में, तो इनके तो बेचारों का मतलब बन ही नहीं रहा है आने का मौका इस टीम में। मतलब
बैकलाइन उन्होंने जब सब्स्टिट्यूशन किया, वो सरप्राइज, because Thiago Silva को अगर if the game was almost done, 3-0 हो गया था एट हाफ टाइम, तो थियागो सिल्वा की जगह वो जब लेके आए तो they are getting Gleison Bremer, Serie A का defender of the year. If this team starts firing on all cylinders, which it looks like it will probably, जो अभी तक जो फॉर्म आप सारे ब्राजीलियंस का देख रहे हैं all over Europe, it would be a sight to behold if they are in full swing, playing a proper competitive
मतलब जैसे हम स्क्वाड्स की बात कर रहे हैं ना इस समय, जैसे हमने अर्जेंटीना की बात करी तो अर्जेंटीना की 13-14 प्लेयर बहुत अच्छे हैं, बट then फिर एक क्वालिटी डेप्थ का इशू स्टार्ट होता है अर्जेंटीना में। मतलब they have a fantastic manager, they have a fantastic first 11, but quality depth की हम बात करते हैं, वो एक इशू है। पोर्चुगल में they have a fantastic squad but manager, England fantastic squad manager, France बढ़िया squad half a decent manager. I won't say कि नेल्ड ऑन है फ्रांस में भी, उनके ड्रेसिंग रूम इश्यूज खूब सारे रहते हैं और हाँ एटीट्यूड इश्यूज।
and attitude issues.
ब्राजील में सब कुछ है, Brazil have a brilliant squad, they have a brilliant manager. और जो हम एटीट्यूड इश्यूज की बात करते हैं, जैसा हम बात कर रहे थे थोड़ी देर पहले बिफोर this podcast की, इस टीम को एटीट्यूड प्रॉब्लम नहीं है, they are playing for each other and they look very happy playing for each other. एक सिनर्जी की और एक जो टुगेदरनेस है, एक सेंस ऑफ टीम वर्क इस ब्राजील का, वो काफी स्पेशल है। मतलब एक अर्जेंटीना में आपको उस तरीके की सिनर्जी दिखती है which goes a long way अगर आपको इस तरीके का टूर्नामेंट जीतना है तो सब कुछ मतलब परफेक्ट है ब्राजील का मेरे हिसाब से तो।
Looks like it. बस वही है कि एक दो पोजीशन जरा थोड़े से वीक है, मतलब अगर फुल बैक को भी स्पेशली अगर आप राइट बैक की बात करें, लेकिन उसको अगर इस तरीके से आप ऑल्टर करके यूज कर लें कि you play one of your centre backs who is capable of playing as a full back और दूसरे फुल बैक जो अटैकिंग है उसको आप थोड़ा कवर दे दें, तो I think you are right. I don't find something to, वो क्या बोलते हैं, कुछ निटपिक करने के लिए मतलब है नहीं इस टीम में, other than how they play on given day, वो वाली बात।
बिल्कुल। और वो तो खैर देखिए नॉकआउट कप कॉम्पिटिशन्स का तो यही है, अगर कोई सामने वाली टीम में मतलब वो जैसे आप एक बहुत अच्छा एग्जांपल I think इसका पोर्चुगल वर्सेस बेल्जियम है यूरो में जो हुआ था, I think Portugal dominated that game but they were not able to score, और वो थोरगन हजार्ड ने एक 40 यार्ड से बैंगर मार दिया था बिल्कुल ही, तो 1-0 Belgium won that game.
Exactly.
तो वो उस तरीके की अगर कुछ चीज हो जाए तो आप कुछ नहीं कर सकते। बट I think अगर everything if it goes according to the plan तो I think Brazil have a really good chance. तो एक बार अगेन जो हमारा ड्रिल है, let's take a look at the group. तो ब्राजील ग्रुप जी में है और उनका मुकाबला होगा ग्रुप एच के फर्स्ट या सेकंड में से जो आएगा, डिपेंडिंग कि ब्राजील करनी चाहिए यार ग्रुप टॉप अपना करनी चाहिए। Come on, Serbia is a good team, Switzerland is a good team, Cameroon is a decent team, but you have to back Brazil. अब यहां पर मान लीजिए घाना, यूरुग्वे, घाना को तो देखिए पहला ही है अभी ब्राजील ने फ्रेंडली में, लेकिन अगर पोर्चुगल या यूरुग्वे की मैं बात करूं, कोई भी फर्स्ट या सेकंड आती है तो मुझे लगता नहीं सादिक भाई कि ब्राजील को ज्यादा दिक्कत होगी। I think I can see them reaching the semifinals तो एटलीस्ट क्वाइट इजीली यार।
देखिए यूरोग्वे से इसलिए नहीं होगा क्योंकि लास्ट जो जितना भी अभी वो क्वालिफायर हुए थे, फिर कोपा अमेरिका हुआ था, ब्राजील यूरोग्वे को पिछले कुछ मैचेस में डिसेंटली हरा के आ रही है। Brazil has had the measure of Uruguay अगर मैं वो बोलूँ तो। Portugal on the other hand could be a little tricky.
देखिए पोर्चुगल का तो सादिक भाई जैसा हमने कहा, रोनाल्डो ने मार दिया या बर्नार्डो सिल्वा ने कुछ मैजिक कर दिया फाइनल थर्ड में और ब्राजील लगी हुई है बट अनलकी है, गोल स्कोर नहीं कर पा रही, उस तरीके का कुछ हो जाए तो। But I don't see Portugal dominating Brazil in the footballing sense of the term.
नहीं, वो तो वैसे ही होगा, मतलब काफी लोग देखते हैं जो कोपा अमेरिका का भी फाइनल हुआ था against Argentina, Argentina got that early goal and then they defended, and then they defended. उनका एंड में ला जाके एक मेसी का चांस आया था that Messi missed, वरना वो तो फिर गेम के लिए हो जाता। वरना उसके बाद बाकी पूरा जो गेम था वो अर्जेंटीना के फाइनल थर्ड में, basically Brazil had parked a camp in Argentina final third, and वही वाली बात है कि they were not able to finish the chances, and Emi Martinez was having a blinder of a game.
हाँ, एमी मार्टिनेज का तो पूरा टूर्नामेंट ही बहुत अच्छा गया था। और I think कि जब से ये कंट्रोवर्सी हुई है ना, ये डांस सेलिब्रेशन वाली Vinicius की, तो एक ब्राजील का पूरा आप देखिए एक दूसरे को सोशल मीडिया पे भी बैक कर रहे हैं और सब गोल स्कोर करके खुद भी मतलब डांस वगैरह कर रहे हैं, तो एक यूनिसन में चल रहा है सब कुछ। और ये सब चीजें एज अ ब्राजीलियन फैन अगर आप हैं, ब्राजील के फैन हैं, तो आपको देख के काफी एनकरेजिंग लगती है।
If Brazil dances on the world stage in the final. <laughs> Dance, Vini, dance.
<laughs> भाई वो तो मतलब हाँ, जैसा वो आपने कहा that would be a sight to behold. और एक जो बहुत अच्छी चीज ये है कि जैसा अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया सादिक भाई कि Vinicius, because he is I think if not the best but one of the best left wingers in the world right now, और Neymar को एक साथ एक सिस्टम में खिलाने के लिए Neymar has kind of dropped a bit deep, और वो वर्क भी कर रहा है because no one is trying to take that centre stage. तो ये एक चीज बहुत अच्छी है।
मतलब पता है Neymar ने अडेप्ट किया क्योंकि obviously he is 30 now, he is not the same Neymar that he was in terms of speed and pace. वो लेफ्ट विंग पे बॉल लेके एकदम घुस जाना, and he knows what Vinicius can do on that left wing.
So he has basically taken a back seat and taken a more creative role उस साइड पे, जिसकी वजह से टीम को भी बेनिफिट हो रहा है। Like he is basically playing the number 10. He's not even playing center forward. As you said, it looks very good on paper at the moment. Touch wood, none of these players get injured before the tournament, क्योंकि एक महीना of tough European football is awaiting them. And Vinicius तो no doubt, मतलब as much as he's a Real Madrid player and you know it pains me to see that he's doing so good and he will do so good for Real Madrid, he is getting into those वो नहीं, वो जो legendary Brazilian levels होते हैं, Brazilian winger जो हमने देखे हैं, Neymar से पहले भी Ronaldinho, Kaka. He is मतलब he's not there yet, but seeing how his game has matured, he's elevating himself into that level probably very soon. And maybe this World Cup is his coming out party for the rest of the world to see.
हो सकता है। बाकी मतलब भाई मतलब ये दूसरा सीजन है, पिछले सीजन से तो मतलब he has been absolutely setting the world alight. तो देखते हैं क्या होता है। जैसा सादिक भाई ने कहा, it would be a sight to behold अगर ये फुल सिलेंडर्स पे फायर करती है Brazilian team, it could be something special. और देखते हैं क्या होता है। तो guys do let us know आपके भी comments and what are your thoughts about this Brazil team. Do you think they are the favourites? क्या लगता है आपको कहाँ तक ये जा सकते हैं? कौन से और प्लेयर्स आपको लगता है कि स्क्वाड में जो ऑलरेडी इतना बेहतरीन इम्पेकेबल स्क्वाड है उसमें आ सकते हैं किसी एक प्लेयर को रिप्लेस करके? तो ये सब हमको जरूर बताएं। फिर अगेन जुड़ते रहेंगे आपसे, मिलेंगे आपको जल्दी next video slash live stream के साथ। ध्यान रखें सब लोग अपना, take care and always thank you Sadiq भाई, लव you.